सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली ओप्पो वालों ने अपने Oppo F19s के अंदर ColorOS 13 based on Android 13 का F.69 का new official version rolling out करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है काफी अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया है। और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही इसका बैटरी परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसका गेम परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं इस अपडेट का फुल रिव्यू देने वाला हूँ दोस्तों, तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर बग्स फीचर्स वगैरह के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप डिवाइस डिटेल चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर ऊपर के साइड में आपको ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है और नीचे आपको Oppo F19s का मॉडल नंबर C P H double two two three देखने को मिलता है। बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इंफॉर्मेशन की, F.69 का न्यू अपडेट देखने को मिलता है और इस अपडेट का जो साइज है 1.34 GB का है और ये आपको ColorOS 13 के अपडेट के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच की, तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 13 के अपडेट के साथ 5 अप्रैल 2023 का करेंट मंथ का latest enhance Android system security देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही दोस्तों कोई कोई यूजर को काफी ज्यादा लैगिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको यहाँ पर रिड्यूस करके थोड़ा बेटर किया है, लेकिन अभी भी दोस्तों किसी किसी यूजर को काफी ज्यादा लैगिंग इशू देखने को मिल रहा है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो डायनामिक कंप्यूटिंग इंजन है उसको यहाँ पर ऑप्टिमाइज करके system stability, apps experience, battery life वगैरह को और भी बेटर किया है, जिससे कि अब आपको बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो ऐप्स के अंदर अगर दोस्तों आप डॉक वॉल्ट ऐप्स यूज करते हैं तो उसमें आप पासवर्ड वगैरह डालते हैं तो उस टाइम पर आपको फ्लिकरिंग इशू देखने को मिलता था और ये प्रॉब्लम दोस्तों कुछ कुछ सिचुएशन में होता था, तो उसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप डॉक वॉल्ट ऐप यूज करते हैं तो आपको बेटर परफॉर्मेंस और एक्सपीरियंस देखने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो ऐप्स के अंदर अगर दोस्तों आप वीडियो कॉल करते हैं डायरेक्ट वीडियो कॉल या व्हाट्सएप वगैरह से, तो कुछ कुछ सिचुएशन में प्रॉपरली वीडियो कॉल जो है कनेक्ट नहीं होता था, कॉल ही नहीं लग पाता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप वीडियो कॉल करते हैं तो आपको बेटर एक्सपीरियंस के साथ वीडियो कॉल देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो सिस्टम के अंदर ही अगर दोस्तों आप होम स्क्रीन में जो छोटे-छोटे फोल्डर रहते हैं उसको अगर आप लार्ज साइज में करते हैं तो उस टाइम पर जो ऐप्स रहता है फोल्डर में वो डिस्प्ले नहीं होता था, प्रॉपरली शो नहीं होता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप फोल्डर लार्ज करते हैं तो आपको प्रॉपरली ऐप्स का आइकन्स वगैरह डिस्प्ले होता है, देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कम्युनिकेशन के अंदर यहाँ पर दोस्तों जो मोबाइल नेटवर्क का कनेक्शन है उसके परफॉर्मेंस और स्टेबिलिटी को और भी इम्प्रूव किया है, जिससे कि आपको और भी बेटर स्टेबल मोबाइल नेटवर्क देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार में। यहाँ पर ऊपर के साइड में दोस्तों आपको notification and status bar show करता है। वहां पर जो छोटे-छोटे आइकन्स नेटवर्क वगैरह का स्पीड वगैरह या फिर नोटिफिकेशन वगैरह आता है उसका आइकन शो नहीं करता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको better status bar and notification देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों कैमरा के अंदर। यहाँ पर दोस्तों अगर आप कैमरा यूज करते हैं और फोटो वगैरह लेते हैं तो कैमरा से फोटो वगैरह व्यू करते हैं तो वो शो नहीं होता था, फोटो व्यू करने में प्रॉब्लम फेस होता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है। अब दोस्तों आप फोटो लेते हैं और कैमरा के अंदर से ही व्यू करते हैं तो आपको प्रॉपरली व्यू और वर्किंग देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर, सिस्टम सिक्योरिटी में। इस अपडेट को करने के बाद आप गूगल प्ले सिस्टम को अपडेट करते हैं तो आपको यहाँ पर फर्स्ट अप्रैल 2023 का new Google Play system update देखने को मिल जाता है। पहले दोस्तों फर्स्ट मार्च 2023 का देखने को मिलता था, लेकिन इस अपडेट के बाद इसको अपडेट करते हैं तो आपको फर्स्ट अप्रैल 2023 का गूगल प्ले सिस्टम अपडेट देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कम्युनिकेशन के अंदर अगर दोस्तों आप कॉल करते हैं या फिर इनकमिंग कॉल वगैरह आता है तो आपका जो कॉल वाले ऐप्स हैं उसमें कॉल लॉग जो है शो नहीं होता था। इनकमिंग कॉल और आउटगोइंग कॉल दोनों में ही आपको नंबर कॉल लॉग के अंदर शो नहीं होता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि आपको और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिल जाता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको कुछ इस टाइप से न्यू लुक देखने को मिलता है। यहाँ पर पहले आपको थीम का ऑप्शन देखने को मिलता था जो कि यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। ये दोस्तों आपको ColorOS 13.1 का वॉलपेपर एंड स्टाइल एपीके है, जिसको आप मैनुअली इंस्टॉल करते हैं तो आपको कुछ इस टाइप से न्यू लुक पर्सनलाइजेशन या वॉलपेपर एंड स्टाइल देखने को मिल जाता है। आप भी मैनुअली इंस्टॉल करना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने Telegram ग्रुप का लिंक दिया है, जहां पर आप इस ऐप्स को डाउनलोड करके अपडेट कर सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपको कुछ इस टाइप से कलर्स ऑप्शन देखने को मिलता है। अभी यहाँ पर फीचर्स कलर और वॉलपेपर कलर देखने को मिल जाता है। हालांकि दोस्तों ये दोनों कलर सेम वर्क करता है। जिस प्रकार वॉलपेपर कलर पिकिंग वर्क करता था उसी प्रकार यहाँ पर वॉलपेपर कलर्स या फिर न्यू ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसके थ्रू आप अपने वॉलपेपर के अनुसार यहाँ पर कलर्स चूज करके आप अपने सिस्टम और यूआई का कलर जो है चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे मैं यहाँ पर एलिगेंट को सेलेक्ट किया हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे नोटिफिकेशन ड्रावर का कलर चेंज हो चुका है। उसी प्रकार अगर आप सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर सेटिंग का यूआई और आइकन्स वगैरह का कलर जो है चेंज देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर अगर आप फीचर्स कलर सेलेक्ट करते हैं तो आपको पहले जैसा कॉस्टेल, अल्पिन, ट्रेंडी वगैरह देखने को मिलता है। तो कुछ इस टाइप से आपको फीचर्स कलर और वॉलपेपर कलर जो है वर्क करता है। इसका न्यू लेआउट और न्यू डिजाइन, न्यू फीचर्स के रूप में देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों ऐप ड्रावर के अंदर। यहाँ पर दोस्तों मैंने पहले भी आपको वीडियो बनाकर बताया है, अगर आप जैसे ही ऐप ड्रावर में जाते हैं तो यहाँ पर आपको ऐप्स वगैरह जो है प्रॉपरली स्क्रॉलिंग होता है अप डाउन। लेकिन दोस्तों आप जैसे ही ऐप ड्रावर से होम स्क्रीन में आना चाहते हैं तो वहां पर वो प्रॉपरली वर्क नहीं करता था, अटक जाता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको ऐप ड्रावर में जाने के बाद होम स्क्रीन में आप बैक आ सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर दिया है। लेकिन दोस्तों अगर आप लेफ्ट राइट स्वैप करते हैं तो कभी-कभी जो है आपको यहाँ पर हैंग टाइप का देखने को मिल जाता है, अटक जाता है, प्रॉपरली ये लेफ्ट राइट स्वैप नहीं हो पाता है। कुछ इस टाइप से अभी भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, जिसको यहाँ पर अभी तक फिक्स नहीं किया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों नोटिफिकेशन के अंदर। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको कुछ इस टाइप से नोटिफिकेशन सेक्शन देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों आप थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलता है, एक एडिट टाइल्स का और दूसरा मीडिया आउटपुट का। पहले दोस्तों आपको केवल एडिट टाइल्स का ऑप्शन देखने को मिलता था, लेकिन अब दोस्तों मीडिया आउटपुट का न्यू ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसके थ्रू दोस्तों आप अपने मीडिया के साउंड को फोन की स्पीकर से सुनना है कि ब्लूटूथ डिवाइसेस जैसे एयरफोन, एयरबड्स वगैरह से सुनना है, तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट करके आप अपने मीडिया साउंड को सुन सकते हैं। तो यहाँ पर आपको मीडिया आउटपुट का न्यू फीचर्स देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर यहाँ पर मल्टी स्क्रीन कनेक्ट का न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, जिसके थ्रू दोस्तों आप अपने फोन का स्क्रीन जो है कंप्यूटर या लैपटॉप वगैरह में या फिर टेबलेट वगैरह में शेयर कर सकते हैं। आप अपने फाइल या डेटा वेटा को ट्रांसफर कर सकते हैं। तो यह फीचर्स भी इस अपडेट के साथ देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर नीचे की साइड स्पेशल फीचर्स में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको न्यू फीचर्स देखने को मिलता है जो कि है ओ वर्क। ये दोस्तों अभी बीटा स्टेज में है। जैसे ही आप इसके अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है। ये दोस्तों आपको हे टैप क्लाउड रहता है, उसमें आप अपने फाइल, फोटोज, इमेज वगैरह जो है डाल सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस में मैनेज कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आप कहीं भी o dot oppo dot com में लॉगिन करके आप अपने फाइल डेटा वगैरह को मैनेज कर सकते हैं। तो ये ओ वर्क जो है आपके हे टैप क्लाउड अकाउंट के थ्रू ही आपके जो फाइल वगैरह है उसको मैनेज करने के लिए यहाँ पर ये ओ वर्क का न्यू फीचर्स ऐड किया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कैमरा के अंदर अगर दोस्तों आप कैमरा यूज करते हैं फोटो वगैरह लेने के टाइम पर लो प्रोबेबिलिटी में आपको कैमरा फ्लैशबैक का प्रॉब्लम होता था, ऑटोमेटिक कैमरा जो है एग्जिट हो जाता था, जिसकी वजह से फोटो लेने में प्रॉब्लम फेस होता था। तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप कैमरा यूज करते हैं, फोटो वगैरह क्लिक करते हैं तो आपको बेटर एक्सपीरियंस के साथ फोटो क्लिक और कैमरा यूज करने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले बग फिक्सेस की तो वो आपको मिलता है दोस्तों स्टकिंग इश्यूज का। यहाँ पर दोस्तों अगर आप फोन यूज करते हैं तो उस टाइम पर स्क्रीन फ्लिकरिंग, स्टकिंग प्रॉब्लम वगैरह देखने को मिलता था, तो उसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप मोबाइल यूज करते हैं तो आपको बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। जो फ्लिकरिंग इशू, स्टकिंग इशू देखने को मिलता था उसको यहाँ पर फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों ऐप्स के अंदर। अगर दोस्तों आप YouTube ऐप्स यूज करते हैं, उसमें आप वीडियो प्ले करते हैं तो उस टाइम पर आपको साउंड सुनाई नहीं देता था। ये प्रॉब्लम दोस्तों कुछ कुछ सिचुएशन में होता था। अगर आप वीडियो म्यूजिक वगैरह प्ले करते हैं तो आपको उसका साउंड सुनाई नहीं देता था। तो इस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर एक्सपीरियंस के साथ वीडियो वगैरह प्ले करते हैं तो आपको ऑडियो सुनाई देता है।
बात की जाए यहाँ पर बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर जो बैटरी परफॉर्मेंस है इस अपडेट के बाद काफी ज्यादा बेटर देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों किसी किसी यूजर को काफी बुरा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, काफी ज्यादा बैटरी ड्रेन हो रहा है और किसी किसी यूजर को काफी बेटर बैटरी परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। लेकिन कुछ कुछ यूजर को यहाँ पर काफी ज्यादा बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। बाकी जो ओवरऑल बैटरी का परफॉर्मेंस है वो काफी सारे यूजर को बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। बट यहाँ पर दोस्तों अगर आप चार्जिंग करते हैं तो आपको चार्जिंग स्पीड जो है काफी स्लो देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर गर्मी का सीजन चल रहा है तो अगर आप चार्जिंग करते हैं तो आपको जो हीटिंग इशू है थोड़ा ज्यादा देखने को मिल जाता है। एंड गाइस बात की जाए इसके गेम परफॉर्मेंस की, यहाँ पर जो गेम परफॉर्मेंस है वो आपको बेटर देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर कुछ ज्यादा टाइम तक गेम खेलते हैं तो आपको थोड़ा फ्रेम ड्रॉप इशू और लेगिंग इशू देखने को मिलता है। बाकी जो ओवरऑल गेम का परफॉर्मेंस है यहाँ पर काफी स्मूथ और स्टेबल देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों अगर आप गेम खेलते हैं तो आपको ज्यादा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। तो ये रहा इस अपडेट का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है, और अगर मिला है तो कौन-कौन से बग्स देखने को मिलता है, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।